देश भर में नीट परीक्षा को लेकर के जो ज़बरदस्त विवाद चल रहा है, उसमें मध्य प्रदेश की एक छात्रा है, उसने अब जबलपुर हाई कोर्ट का रुख किया है, याचिका लगाई है। निशिता सोनी ने, जो भोपाल में रहती हैं, और उन्होंने ये याचिका लगाई है कि जो परीक्षा के बाद उनके अंक आए हैं, जो उन्होंने जब वेबसाइट पे डाउनलोड हुई थी उनकी आंसर शीट, उससे मिलान किया तो उसके मुकाबले बेहद ज़्यादा कम है। जो आंसर शीट उन्होंने मिलान की उसके मुताबिक उन्हें ज़्यादा नंबर आ रहे हैं, वो मेरिट में आ रही हैं, लेकिन जो रिजल्ट उनके हाथ में आया है वो साफ तौर पे उन्हें काफ़ी ज़्यादा कम नंबर दे रहा है। निशिता इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। निशिता, ये बताइए कि क्या बात है जो आपने रिजल्ट देखा उसके बाद आपको लगा कि इसमें कुछ गड़बड़ हो गई है, इसीलिए आपने हाई कोर्ट का रुख किया?
जब मैंने अपने आंसर की से अपनी ओएमआर शीट चेक करी थी तब मेरा स्कोर हो रहा था 617 और जब जिस दिन रिज़ल्ट आया उस दिन मैं एकदम श्योर थी कि मेरा अच्छा ही रिज़ल्ट आएगा, लेकिन जब मैंने देखा कि 340 मार्क्स आए हैं तो बहुत ज़्यादा शॉकिंग था मेरे लिए और अनएक्सपेक्टेड भी, क्योंकि इतने मार्क्स कभी मेरे कम आए नहीं हैं और ना ही मेरी कोचिंग के किसी टेस्ट में इतने कम हुए होंगे। और हमने nta पे मेल करी करी और कॉल करने की कोशिश करी, बट उनका कुछ रिस्पॉन्स नहीं था, तो इस वजह से हमने हाई कोर्ट में अपील करा।
आप अकेले हैं या आपकी इस जानकारी में और भी ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनके साथ इस तरीके की कुछ गड़बड़ियां हुई हैं?
अ, मेरे जानने वालों में तो कोई नहीं है, बट मैंने YouTube पे जब देखा था तो मुझे काफ़ी लोगों का पता चला कि उनके साथ भी ऐसे ही हुआ था। उनके एक्सपेक्टेड मार्क्स ओएमआर और आंसर की से कुछ और था, लेकिन रिपोर्ट कार्ड में कुछ और दिया हुआ था।
ये आंसर शीट कब आ जाती है आप लोगों के पास और कैसे आप लोग इसका मिलान करते हैं?
जो नीट की आंसर की और जो हमारी ओएमआर शीट होती है वो एग्ज़ाम के 25 डेज़ बाद वेबसाइट पे अपलोड हो जाती है, तो हम उस और 48 आवर्स के लिए एक्टिव रहती है, तो हमें 48 आवर्स में उसे डाउनलोड करना रहता है। तो मैंने वो डाउनलोड करी थी और जो आंसर की थी ऑफिशियल वाली वो आई थी चार।
ये आपके हाथ में वही है?
हाँ, ये मेरा ओएमआर है जो मैंने भरा था, और जो ऑफिशियल की है मेरे कोड की क्यू फोर की, वो nta की वेबसाइट पे अवेलेबल है। मैंने उससे चेक करा था तो मेरा स्कोर 617 हो रहा था।
जी, ये जो आपने वहाँ पे एग्ज़ाम के समय ओएमआर शीट आपने भरी थी ये वो है, इसके मुताबिक आपको 617 मार्क्स मिल रहे हैं। रिजल्ट आपका है आपके पास, और उस रिजल्ट में आपको कितने मार्क्स दिखाएं एक बार वो आप दिखा दीजिए।
रिज़ल्ट में मेरा स्कोर 340 दिया हुआ है, ये यहाँ पे।
340। अच्छा, तो अब आप बताइए कि क्या लग रहा है आपको कि आप कब से इसकी तैयारियों में लगी हुई थी, कितना बड़ा एक सपना है ये आपका और अब जो हुआ है इससे आपको कितना असर दिख रहा है?
जब मैं एलेवेंथ में थी, मैं मैंने अपना एलेवेंथ ट्वेल्थ राजस्थान से कंप्लीट करा है, तो मैंने आकाश कोचिंग ज्वाइन करी थी। तो मैं एलेवेंथ से ही नीट की प्रिपरेशन कर रही हूँ और जब मैंने ट्वेल्थ में नीट दिया था तो मेरा स्कोर उतना अच्छा नहीं था कि मुझे कुछ कॉलेज मिल जाए। तो जब हम भोपाल शिफ्ट हुए तो मैंने फिर से एक ड्रॉप लिया। ये मेरा सेकेंड अटैम्प्ट था और इसमें मैं एकदम श्योर थी कि मेरा सिलेक्शन हो जाएगा। मेरे मार्क्स भी अच्छे आ रहे थे कि इसमें मुझे कोई अच्छा गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाता।
निराशा हुई है रिजल्ट्स को देखकर?
बहुत ज़्यादा हुई, मुझे भी हुई, मेरे पेरेंट्स को भी हुई और काफ़ी ज़्यादा ही अनएक्सपेक्टेड था ये। और थ्री फोर्टी में तो मुझे बहुत मुश्किल है कुछ मिले। और अगर मेरी जो अपील है हाई कोर्ट में, अगर वो हम जीत जाते हैं तो बहुत ही अच्छा होगा। मुझे फिर मेरे मार्क्स जो होंगे वो रिवैल्यूएशन के लिए जाएंगे और मेरा स्कोर अच्छा हो जाए।
कब है हियरिंग हाई कोर्ट?
हेयरिंग की अभी डेट नहीं आई है, बस अभी हमें नंबर मिला है।
इसको आप कैसे देखते हैं? आप लोग जैसे जो हज़ारों स्टूडेंट्स होते हैं, लाखों स्टूडेंट्स जो नीट में बैठते होंगे एग्ज़ाम देने के लिए, और आप जैसे बता रही हैं कि काफ़ी स्ट्रगल आपने किया, आपने ड्रॉप भी लिया था शायद?
हाँ, ये मेरा ड्रॉप ईयर था, ये मेरा फर्स्ट ड्रॉप था।
तो अब आपको क्या लग रहा है आगे क्या से होना चाहिए, इसमें आपकी मांग क्या है यहाँ पर?
मेरी तो यही है कि जो मैंने अपना पिटीशन फाइल किया है वो हो जीत जाऊँ मैं और मुझे जो मेरा स्कोर है वो रिवैल्यूएट होके आ जाए। और अगर ये नहीं होता है और री मतलब री रिज़ल्ट आना चाहिए जिसमें बिना ग्रेस मार्क्स के दें तो कट ऑफ भी कम हो जाए।
आप क्या बनना चाहते हैं इसके बाद, और कब से आपने सोच रखा था कि आपको डॉक्टर ही बनना है?
ये मैंने नाइन्थ से सोचा था, नाइन्थ क्लास से मैंने सोचा था कि मुझे डॉक्टर बनना है। तो मैंने एलेवेंथ में मैंने एलेवेंथ में मेडिकल चूज़ करा था, मतलब पीसीबी। और मेरे पापा भी मेडिकल लाइन में ही हैं, तो मैं उनसे भी काफ़ी प्रेरित होती हूँ, इसलिए मैंने मेडिकल लाइन चूज़ करी थी।
बहुत बहुत धन्यवाद बात करने के लिए। तो निशिता सोनी है जिन्होंने आज तक से खास बातचीत की है। देश भर में नीट को लेकर ज़बरदस्त बवाल मचा हुआ है, केंद्र सरकार पर जमकर हमलावर है जो विरोधी पार्टियां, विपक्षी दल हैं, लेकिन इसके बीच देश भर से ऐसे कई छात्र सामने आ रहे हैं जो अपने साथ एक तरीके से परीक्षा में धांधली के गंभीर आरोप लगा रहे हैं और इसकी जांच की मांग कर रहे हैं। भोपाल की निशिता सोनी भी उनमें से एक है जिन्होंने अब जबलपुर हाईकोर्ट का रुख किया है अपनी मार्क्स को लेकर के, अपनी आंसर शीट को लेकर के। रवीश पाल सिंह, भोपाल, आज तक।